प्यारे दोस्तों, आज हम सीखेंगे आय की मात्रा यह आय की मात्रा है आये जानते हैं कि हिंदी के अक्छरों में हम कैसे आय की मात्रा लगाएंगे और उसे कैसे पढ़ेंगे देखो हाथी कौन से अक्छर लेकर आ रहा है क अब क में चिडिया मात्रा लगाएंगी कौन सी मात्रा लगाई है आय की मात्रा तो इसे पढ़ेंगे कै आप सब भी पढ़ें कै तो इसी तरह हर अक्छर में मात्रा लगाएंगे आईए देखते हैं कि किस अक्षर को कौन लेकर आ रहा है ख खै ग गै आप सब भी साथ में पढ़ते जाईए घ घै अरे वाहा अब तो घोड़ा अक्षर लेकर आ रहा है कौन से अक्षर लाया च अब चिडिया मात्रा लगा दी तो बन गया चै च चै जए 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 अब ता में मात्रा लगाएंगे तो बन गया टै थे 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 ध्ड़े थे ध्ड़े ध्ड़े अब अब अड़ा के बाद कौन से अक्षर आता है और उसे कौन लेकर आएगा आएए देखते हैं हाथी लेकर आया है कौन से अक्षर त ते ते थख थे द द दे ध्ड़ ध्ड़े न न अरे वाँ अब तो गोड़ा अक्षर लेकर आया है कौन से अक्षर प पे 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 बे भड़ भे मेड़े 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 यड़े यड़े यए र र रे ल ले ले व वे यड़े श श श श श यड़े यड़े श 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 स ह ह ह अब हाग के बाद कौन सा चराएगा अच्छा श श श श श श श तरे यड़े श इसके बाद 3 अक्छर और है उसे ध्यान से पढ़ीए प्ड़ा रहें प्ड़ा रहें श्रा श्रै तो दोस्तों इस तरह आपने हर अक्षर में मात्र लगाना सीखा अगले वीडियो में हम ओ की मात्र लगाना सीखेंगे हमारे वीडियो को लाइक अवस्य कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद